परमेश्वर के तैनिक वचन लोग परमेश्वर के अस्तित्व में विश्वास तो करते हैं, लेकिन परमेश्वर उनके दैनिक जीवन का हिस्सा नहीं होता। परमेश्वर से बहुत सारी प्रार्थनाएं लोग अपने मुख से तो करते हैं किन्तु उनके रिदय में परमेश्वर के लिए जगा बहुत थोड़ी होती है और इसलिए परमेश्वर बार बार मनुष्य की परीक्षा लेता है चुकि मनुष्य अशुद्ध है इसलिए परमेश्वर के पास मनुष्य की परीक्षा लेने के अलावा दूसरा कोई विकल्प नहीं है ताकि वो शर्मिन्दगी महसूस करे और इन परीक्षाओं से गुजरते हुए स्वयम को पहचान ले अन्यथा मानवजाती प्रधान दूद की वन्षज बन जाएगी और निरंतर और भरष्ट होती जाएगी परमेश्वर में अपने विश्वास की प्रक्रिया में हर व्यक्ती अपने बहुत सारे व्यक्तिगत इरादे और उद्देश्य छोड़ता चलता है जैसे जैसे वो परमेश्वर के निरंतर शुद्धिकरण से गुजरता है अन्यता परमेश्वर के पास किसी भी व्यक्ती को उपयोग में लाने का कोई रास्ता नहीं होगा और नहीं वो लोगों के लिए अपेक्षितकार यही कर पाएगा परमेश्वर सबसे पहले मनुष्य को शुद्ध करता है इस प्रक्रिया में मनुष्य स्वयम को जान सकता है और परमेश्वर मनुष्य को बदल सकता है इसके बाद ही परमेश्वर मनुष्य को उसके जीवन में अपने उपस्थिती का बोध कराता है और सिर्फ इसी ढंग से मनुष्य के रिदय को पूरी तरह से परमेश्वर की ओर मुड़ा जा सकता है इसलिए मैं कहता हूँ कि परमेश्वर में विश्वास करना इतना आसान नहीं है जितना की लोग कहते हैं परमेश्वर की द्रिष्टी में यदि तुम्हारे पास सिर्फ ज्ञान है किन्तु जीवन के रूप में उसका वचन नहीं है यदि तुम केवल स्वयम के ज्ञान तक ही सीमित हो और सत्य का भ्यास नहीं कर सकते या परमेश्वर के वचन को जी नहीं सकते तो ये भी एक प्रमान है कि तुम्हारे पास परमेश्वर से प्रेम करने वाला रदय नहीं है और ये दर्शाता है कि तुम्हारा रदय परमेश्वर का नहीं है परमेश्वर में विश्वास करके ही उसे जाना जा सकता है ये अंतिम लक्ष है मनुष्य की तलाश का अंतिम लक्ष तुम्हें परमेश्वर के वचन को जीने का प्रयास करना चाहिए ताकि अपने अभ्यास में तुम्हें उनकी अनुभूती हो सके यदि तुम्हारे पास सिर्फ सैधान्तिक ज्ञान है तो परमेश्वर में तुम्हारा विश्वास बेकार हो जाएगा यदि तुम इसे अभ्यास में लाते हो और उसके वचन को जीते हो तभी तुम्हारा विश्वास पूर्ण और परमेश्वर की इच्छा के अनुरूप माना जाएगा इस ख्षेत्र में बहुत सारे लोग ज्ञान के बारे में बहुत सारी बातें कर सकते हैं लेकिन मृत्यू के समय उनकी आँखें आसूं से भर जाती हैं और अपना संपूर्ण जीवन नश्ट कर देने और बुढ़ापे तक अपने जीवन की निरर्थक्ता के कारण वे स्वयम से घ्रिना करने लग जाते हैं वे केवल से धांत समझते हैं लेकिन सत्य को अभ्यास में नहीं ला पाते ना परमेश्वर की गवाही दे सकते हैं इसके बजाए वे बस यहां वहां मधुमक्खी की तरहा दोड़ते भागते रहते हैं मौत के कगार पर पहुँचने के बाद ही वे अंत तहा देख पाते हैं कि वे परमेश्वर के सच्चे गवाह नहीं है वे परमेश्वर को बिलकुल नहीं जानते क्या तब बहुत देर नहीं हो गई होती है फिर तुम वर्तमान समय का लाभ क्यों नहीं उठाते और उस सत्य की खोज क्यों नहीं करते जिसे तुम प्रेम करते हो कल तक का इंतजार क्यों यदि जीवन में तुम सत्य के लिए कश्ट नहीं उठाते हो या इसे प्राप्त करने की कोशिश नहीं करते हो तो क्या तुम मरने के समय पच्चताना चाहते हो यदि ऐसा है तो फिर परमेश्वर में विश्वास क्यों करते हो वास्तों में व्यक्ति अगर थोड़ा भी प्रयास करे तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिनमें वो सत्य को अभ्यास में ला सकता है और इस तरह परमेश्वर को संतुष्ट कर सकता है मनुष्य का रिदय निरंतर राक्षसूं के कबजे में रहता है और इसलिए वो परमेश्वर के वास्ते कार्य नहीं कर पाता बलकि वो देह के लिए निरंतर इधर उधर भटकता रहता है और अंत में उसे कुछ भी हासिल नहीं होता यही कारण है कि मनुष्य निरंतर समस्याओं और कठिनाईयों से घिरा रहता है क्या ये शैतान की यादनाएं नहीं है क्या ये देह का भरष्ट हो जाना नहीं है केवल दिखावटी प्रेम करके तुम्हें परमेश्वर को मूर्ख बनाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए बलकि तुम्हें ठोस कदम उठाना चाहिए खुद को धोखा मत दो ऐसा करने से क्या फाइदा अपनी देह की इच्छाओं के वास्ते जी कर और लाब तथा प्रसिद्धी के लिए संगर्ष कर तुम क्या प्राप्त कर लोगे प्राप्त कर दो